आप सभी साथियों को मेरा नमस्कार दोस्तों आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे अपर परियोजना निदेशक राज परियोजना कर्याले लखनव उत्तर प्रदेश का ये आदेश है जो की राज सुचना अधिकारी NIC योजना भौन लखनव को दिया गया है अगर डेट की बात करें तो 30 जुलाई 2021 का ये आदेश है विकल्प में आउकास निरस्तिकरण के निमलिखित कारणों को ड्रॉपड डॉपड डॉपड विंडो का मतलब सीदे दोस्तों ये होता है जैसे कोई बॉक्स बना होता है और उसमें जो एरो होता है तो एरो पे क्लिक करते हैं तो तमाम options आपके सामने खुल जाते हैं तो वही drop down window की बात करा है, उसमें ये चीजें जोड़ी जाएं, इसके बारे में ये दिया गया है, यह आप देखिए पहला है, अनुमन्य नहीं, दूसरा विकल्फ है, संगलगनक नहीं या अपूर्ण हो, कई सिख्छक पहले से अवकास पर हो, गलत reporting officer, निर्वाचन कारे, अ उसमें drop down window है, उसमें आप इसे संगलगन करें, ताकि अगर आपका आवकास निरस्त किया जाता है, या cancel किया जाता है, तो कौन-कौन से वो condition है, उन conditions को यहाँ पे दिखाया गया है, नीचे देखते हैं, department की logging ID पर जनपदवार वा ब्लाक वार निरस्ति करणड के कारण report generate ह हो सकें, दूसरा है, आवकास आवेदन करता की logging ID से, आकस्मिक आवकास है, तो आवेदन करते समय आवकास जुलाई से सितंबर माह के लिए प्राता आठ बजे के बाद, तथा माह अक्टूबर से 20 माई तक प्राता नौ बजे के बाद, उसी तिथी का आवकास आवेदित ना हो सकें, यानि कहने का मतलब यह है दोस्तों, जो आपका सीत काल में विद्याले का टाइम होता है, आठ बजे का होता है, तो जिस दिन आप आवकास ले रहे हैं, तो आपका आवकास आठ बजे के बाद, नौ लिया जा सकें, उसके आलावे, जो ग्रिसम काल का समय होता है, न प्रधाना ध्यापक होंगे तो उनका अलग एक बाक्स रहे जिसमें प्रधाना ध्यापक हो और खंड सिक्छादिकारी लेवल की जो चुट्टियां है उसके लिए जो आवेदन हो उसके लिए अलग बाक्स हो ये तीसरे बिंदू के अंतरगत कहा जा रहा है कि ये दोनों बड की जा चुके अवकास प्रक्रोणों के संब्ध में संगलगलकों को भविस में भी देखने योगे बनाए यानि जो संगलगलक इसमें यूज हो रहे है वो भविस में भी देखा जासा कि उसे सुरक्षित रखा जाए चौथा बिंद इसी को कहता है पाच्वा बिंदू है डिपार्टमेंटल लागिंग के लीब माड्यूल के अंतरगत लीब पेंडेंसी रिपोर्ट के अंतरगत कुल बलाकों की संख्या कुल इस्कूलों की संख्या जनपत में कुल पंजिकृत कर्मिकों की संख्या ड्रिल डाउन फीचर में प्रदर्सित हो बलाकों की संख्या इस्कूलों की संख्या और सिक्षकों की संख्या drill down में clickable हो यानि drill down में click करके block की संख्या हो इस्कूल की संख्या हो या सिक्षकों की संख्या हो आसानी से वहाँ देखी जा सके इसके साथ ही school level के निरस्ति करण के कारण भी देखे जा सके सात्वे मिन्त के अन्त करें डिपार्टमेंटर लॉगिंग पर लीव माड्यूल के अंतरगत एवरेज सेंक्शन्स टाइम के अंतरगत एक ड्रापडाउन जोड़ें जिसमें मंडली सहाइक सिक्षा नहीं देशक, जिला बेशी सिक्षा अधिकारी, खंड सिक्षा अधिकारी ये चीज सो होंगी अंत में एक और कालम जोड़ें लाल एरो से मार किया हुआ जिसमें जिला बेशी सिक्षाधिकारी के अस्तर पर लंबित अवकास प्रक्रणड दिखें तता वर्तमान में बले हुए कालम एवरेज वेटिंग टाइम को परिवर्तित कर एवरेज वेटिंग टाइम आफ वी यो करें इसी में स्कूल लेबल तक ड्रिल डाउन विकल्प बनाए जिसमें टीचर लेबल तक अवकास स्टेटस दिखें आठवा बिन्वे दोस्तों डिपर्टमेंटल लागिंग तथा आफिस लागिंग के अंतरगत लीव माड्यूल के अंतरगत लीव एवरेज सेंक्शन्स टाइम के अंतरगत आवकास का प्रकार चुनने पर एक अतरिक्त कालम जोडें जिसमें निर्धारित अवज टी ओटी के बाद आवकास स्विक्रित किये गए प्रदर्सित हो नवा बिन्वे डिपार्टमेंटल लागिंग तथा आफिस लागिंग के अंतरगत एक रिपोर्ट प्रदर्सित हो जिसमें जनपदवार बलाकवार ऐसे कर्मकों के सम्मन्द मे किसी ट्रांजेक्शनल एक्टिविटी है तू लागिंग करने में अथवा आवकास अप्लाई करने में परियोग नहीं कर रहे हैं इसमें डेट फिल्टर भी उपलब्ध हो तो दोस्तों इतनी सारी चैन्जिंग के लिए आदेश दिया गया है और सिख रही इसे अपडेट क करना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और सब्सक्राइब करने के साथ वेल आइकन को अवस प्रेस कर ले ताकि मेरे वीडियोज के नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम आपको प्राप्त होते रहें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए नमस्